हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel market learner lover में। और दोस्तों देखिए, आज जो है हम कोई किसी स्टॉक के बारे में बात नहीं करने वाले हैं। यहाँ हम सिर्फ आज Share market के बारे में बात करने वाले हैं, जो हमारा निफ्टी फिफ्टी है और सेंसेक्स। देखिए, बहुत ही तकड़ी एक गिरावट हमें देखने को आज मिल रही है। अगर हम निफ्टी फिफ्टी देखें तो एक परसेंट गिरावट इसमें दिखाई दी है और पॉइंट की बात करें तो एक सौ छियासी पॉइंट की बहुत बड़ी गिरावट एक दिखने देखने को हमें मिली है यहाँ पर। साथ ही साथ सेंसेक्स में भी एक परसेंट की 635 पॉइंट की गिरावट हमें देखने को मिली है। अगर हम देखें बैंक निफ्टी का, तो बैंक निफ्टी में भी हमें लगभग पौने दो परसेंट या पॉइंट में बात करें तो 741 पॉइंट की बहुत तकड़ी एक गिरावट हमें देखने को मिली है। तो क्या इसका कारण है और ये गिरावट कहाँ तक रह सकती है और क्या करना चाहिए इस गिरावट में हमें, तो सारी चीज़ें डिटेल में जानेंगे। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर मिलती रहती हैं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देखिए शुरू कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले हम ओवरव्यू देख लेते हैं। तो यहाँ देखेंगे कि निफ्टी फिफ्टी में जो हमारी पचास कंपनियाँ हैं उसमें से अड़तीस कंपनियाँ हमारी रेड में बंद हुई हैं और बहुत तकड़ी एक गिरावट आई है। क्यों आई है देखिए यहाँ पर देखेंगे आप, Covid spot in world second biggest economy stock demand fall fear. तो एक फियर बना हुआ है, एक डर बना हुआ है किसका, कोविड का। और आज अगर हम देखें तो जो हमारा फार्मा सेक्टर था ये लगभग सवा दो परसेंट से ज़्यादा बढ़ा है। IT भी हमारा लगभग ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट बढ़ा, लेकिन बाकी सारे सेक्टर हमारे बहुत तकड़े एक नीचे की ओर हमारे डाउनफॉल में दिखाई दिए हैं और पी ओ सी भी बहुत तकड़े हमारे नीचे गिरे हैं। देखिए सबसे ज़्यादा जो गिरने वाले शेयर हैं उनमें अडानी इंटरप्राइजेज छः परसेंट से ज़्यादा गिरा है, अडानी पोर्ट हमारा टू पॉइंट एट परसेंट और अल्ट्राटेक सीमेंट टू पॉइंट फोर परसेंट की एक गिरावट इनमें दिखाई दी है। बात करें अगर हम टॉप गेनर की तो हमारा डिविस लैब लगभग पाँच परसेंट की तेज़ी, सिप्ला में साढ़े तीन परसेंट और अपोलो हॉस्पिटल में लगभग सवा तीन परसेंट की तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। तो देखिए इसका मेन कारण है कि कोविड जो है बढ़ रहे, बढ़ रहा है अब, और जैसे ही कोविड बढ़ेगा तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है जो हमारे फार्मा सेक्टर के स्टॉक हैं, इसीलिए ये शेयर भागते हुए दिखाई दिए हैं और बाकी शेयर हमें डाउन में दिखाई दिए। यहाँ आप देख सकते हैं, देखिए Covid fourth wave set to hit world China videos pick first hand accounts raise alarm. तो अभी अलार्म जो है बज चुका है कोविड नाइन्टीन का और फिर से यहाँ फोर्थ वेव इसकी आने वाली आ रही है, मतलब चाइना में आ गई है और इससे जो है हमारा इंडिया भी अछूता नहीं है। अगर आप देखें तो देखिए चाइना की साइड से कुछ ऐसी तस्वीरें निकल के आ रही हैं, फिर से लोग पीपी किट पहनते हुए आपको दिख रहे हैं और बहुत ही ख़तरनाक माहौल यहाँ बना हुआ है, बहुत डर का माहौल बना हुआ है अभी मार्केट में।
इस रिपोर्ट में देखिए बताया गया है, the world so far has seen three waves among which the second second one was the most deadly one. तो जो हमारी अभी तक तीन वेव आ चुकी हैं, जिसमें सेकंड जो थी उसमें बहुत दिक्कतें हुई थी, बहुत लोग मरे थे यहाँ पर। और देखिए लोगों ने अपनी फैमिली खोई, कैरियर खोया, इकोनॉमिक्स भी गई, तो इकोनॉमी भी हमारी सब गिरी थी जो पूरा वर्ल्ड है इसकी। और अब जो ये चौथी वेव आ रही है इसमें बहुत ही दिक्कतें फिर से होने वाली हैं। और देखिए ये आर्टिकल भी आया है, इसमें वीडियो भी थी वैसे, लेकिन वीडियो हम दिखा नहीं पाएंगे आपको क्योंकि उससे फिर कॉपीराइट आने का डर रहता है। तो यहाँ ट्विटर पे है ये, चीन के अस्पतालों का हाल बेहाल, और ये कोई सिटी है इनकी, अस्पतालों की तस्वीर दर्दनाक, ये इमरजेंसी रूम का हाल है। अगर इस पर आप देख सकते हैं, ये आप ट्विटर पे जाइएगा और हैशटैग कोविड वैक्सीन कीजिएगा या फिर हैशटैग कोरोना वायरस वहाँ आप टाइप करेंगे या हैशटैग चाइना, तो आपको सारी तस्वीरें वहाँ देखने को मिल जाएंगी। कोरोना का जो नया वेरिएंट आया है उसका नाम है बी एफ सेवन और ये ख़तरनाक है। और देखिए सबसे बड़ी बात है कि इसके जो लक्षण हैं, जो मरीज़ हैं वो भारत में भी मिल चुके हैं अब, इसीलिए आज भारत का Share market गिरते हुए दिखाई दिया। देखिए एक तो हम टॉप पर बैठे हुए हैं और सिर्फ हमें एक छोटा सा एक क्लू चाहिए था, एक नेगेटिव न्यूज़ चाहिए थी नीचे गिरने के लिए, वो आज हमें देखने को मिली और मार्केट हमारा नीचे गिरा। बहुत तगड़ा एक डाउनफॉल हमें देखने को मिला हमारे मार्केट में। और जो ये बी एफ सेवन जो वेरिएंट है बी एफ सेवन, ये देखिए इसकी ट्रांसमिशन दर बहुत तेज़ है, तो बहुत तेज़ी से ये फैलेगा। जो डेटा के अनुसार इस वेरिएंट के लिए घातक होने की दर अधिक नहीं है, लेकिन देखिए मौतें इससे कम होंगी, लेकिन इसका जो फैलने की दर है वो बहुत ज़्यादा है। यहाँ देखिए बताया जा रहा है कि जो वेरिएंट है ये चीन में कोरोना देखिए फिर से कहर बरपाने लगा है और बी एफ सेवन वेरिएंट इसका कारण माना जा रहा है और ये जो है अब बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है। अभी इसके रिगार्डिंग देखिए फिर कहा गया है कि जो चौथी वैक्सीन है, वैक्सीन की एक चौथी डोज और ली जाएगी। हो सकता है देखिए फिर से लगना शुरू हो जाए वैक्सीन और ये इसमें मदद करेगी हमारा इस वेरिएंट से लड़ने में। और भारत में देखिए मृत्यु दर अस्पताल में भर्ती होने में बहुत कम मामले हैं, लेकिन ये एक व्यक्ति की इम्यूनिटी समेत कई अन्य कारणों पर निर्भर भी करता है। तो अगर किसी की इम्यूनिटी कमज़ोर होगी तो उसकी देखिए डेथ भी हो सकती है, इसलिए इससे बचाव ज़रूरी है। और देखिए बात रही मार्केट की, तो मार्केट क्या है, हमेशा जब भी गिरावट होती है तो गिरावट टेम्परेरी होती है, इसे हमने एक अपॉर्चुनिटी की तरह लेना चाहिए, इन्वेस्ट करना चाहिए गिरावट में। और जब मार्केट ऊपर होना चाहिए तो हमें अपनी प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। हमेशा देखिए मार्केट इस तरीके से ही चलता है, जाता हमेशा ऊपर को ही है, लेकिन कभी ऊपर जाएगा कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, तो इस तरीके से चलेगा। देखिए गिरावट जो है वो टेम्परेरी है और तेज़ी परमानेंट होती है, तो तेज़ी हमेशा आती है, चाहे अब ना आए अगले साल आए, उससे अगले साल आए, लेकिन इंसान हो या Share market, लास्ट में उसने जाना ऊपर ही है। तो Share market से निकल के कोई फ़ायदा नहीं है, बल्कि गिरावट में एक अपॉर्चुनिटी होती है। अच्छे शेयर सस्ते में मिल जाते हैं, सस्ते में अच्छे शेयरों को ख़रीदो, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करो और अच्छा प्रॉफिट बनाओ। तो देखिए, अगर कोरोना फैलता है तो जो हमारे फार्मा सेक्टर के शेयर हैं बहुत तेज़ी से ग्रो करेंगे। साथ ही साथ जो हमारा आईटी सेक्टर है, जो अभी भी बहुत सस्ते में मिल रहा है हमें, लगभग 50% डिस्काउंट में हमें मिल रहा है, उसमें हम बहुत अच्छी अच्छी कंपनियां हैं उन्हें अगर उठा लेते हैं इस समय आधे रेट में मिल रही हैं, तो बहुत अच्छा प्रॉफिट इन फ्यूचर हमें मिलेगा। क्योंकि फार्मा सेक्टर और आईटी दो सेक्टर हमारे हमेशा बूम करते हैं, हमेशा चलते हैं, अच्छा प्रॉफिट हमेशा देते हैं। और आईटी सेक्टर तो देखिए राजा है, हमेशा ही वो चलने वाला है, तो बहुत ही शानदार रिटर्न हमें मिल सकते हैं। बाकी और सेक्टर्स पे भी ध्यान रखें, जैसे ही कोई अच्छी कंपनी हमें सस्ते में मिले एकदम से उठा लेनी है और बस इन्वेस्ट कर देना है और लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है। और वैसे भी दुनिया के जो बड़े-बड़े अर्थशास्त्री हैं वो पहले भी कह चुके हैं और अब भी कह रहे हैं कि इंडिया की इकोनॉमी बहुत मजबूत है, आगे भी बढ़ती रहेगी, इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। सबसे फास्टेस्ट ग्रो हम ही करने वाले हैं, तो सबसे तेज़ी से ग्रो करने वाली जो इकोनॉमी है वो इंडिया की ही रहेगी। तो बस इन्वेस्ट करो, खुश रहो, टेंशन ना लो। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।